Hi everyone, uh, good morning to all. In this video, I will explain the importance of uh, test series and जो मार्केट में जितनी भी टेस्ट सीरीज़ है उनमें से बेस्ट कौन सी है। बेस्ट का मतलब रिलेटिवली बेस्ट कौन सी है और क्या उनके अंदर कमी है, किस टाइप से वो कंटेंट को जो क्वेश्चन क्वेश्चंस हैं वो कैसे पूछ रहे हैं, क्या रिलेवेंसी है, उन सब की डिटेल में बात करेंगे, राइट। मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो में जो चार मेजर कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ है उनको डिस्कस करूँगा, ठीक है। वन मोर थिंग कि जो भी मेरा डिस्कशन है वो सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव मतलब मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ based on my experience of three prelims, ठीक है। उसमें मेरा जीएस का स्कोर हंड्रेड प्लस है, तो उसके बेसिस पे I can see कि दिस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज़ एक एक्सटेंट तक अच्छी है या फिर इसमें कितने क्वेश्चन घटिया हैं, कितने क्वेश्चन अच्छे हैं और कितने क्वेश्चन UPSC के लेवल के लायक है, राइट। तो तुम्हें उससे क्या करना है, तुम्हें समझना है कि किस टाइप की टेस्ट सीरीज़ तुम्हें यूज़ करनी है। बिकॉज अल्टीमेटली क्या होता है कि देखो, एक सिंपल एज दैट, मेरे को किसी कोचिंग को कोई डिफेम करने का कोई वो नहीं है, ना मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में ऐसा कुछ करने वाला भी हूँ, but I will just explain कि किस वे में टेस्ट सीरीज़ फ्रेम्ड हुई है, उनका क्या पर्पज़ है और क्या, क्योंकि अल्टीमेटली देखो हम स्टूडेंट होते हैं, हमें चीज़ें पता नहीं होती है और टेस्ट सीरीज़ वाला एक ऐसा ट्रैप है ना कि अगर तुम फंस गए तो तुम उससे बाहर ही नहीं निकल पाओगे। आई विल एक्सप्लेन कि ये हो कैसे रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, देखो टेस्ट सीरीज़ की इंपॉर्टेंस क्या है। मान लो कि तुम एक पर्टिकुलर, आ, कोई कोचिंग की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग में है, मेरे को जो एक्सपीरियंस हुआ उसके बेसिस पे आई विल एक्सप्लेन कि ये इंपॉर्टेंस है, इसके बियॉन्ड इसकी इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक है। और तुम्हें ये बात समझनी है, अल्टीमेटली अगर नहीं समझा तो this particular test series will, मतलब एक वो होता है ना कि पूरा तुम्हारा अटैम्प्ट ख़राब कर देगी। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, क्योंकि last year also I have interacted with the many students, मतलब बहुत लोगों से मेरी बात हुई and every everyone was like कि मेरे को आप ये बता दो कि यार टेस्ट सीरीज़ में मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं और मैं डीमोटिवेट हो रही हूँ। तो पॉइंट इज़ दैट कि तुम्हें एग्जैक्ट उसका मीनिंग समझना है कि क्या क्या रिलेवेंसी है टेस्ट सीरीज़ की, ठीक है। सबसे पहले क्या है, तुम टाइम मैनेजमेंट वाली जोन में आ जाओगे। दो घंटे का पेपर होता है, एटलीस्ट टू राउंड करो, ठीक है। टू राउंड में एटलीस्ट ये होना कि फर्स्ट राउंड में फोर्टी या थर्टी फाइव क्वेश्चन हो, सेकंड राउंड में फोर्टी हो, अगर टाइम बच जाए तो बीस क्वेश्चन लास्ट वाले, अगर तुम सौ कर रहे हो तो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि एटलीस्ट तुम सेकंड राउंड तक कंप्लीट करो दो घंटे में, ठीक है। पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा है ओ एम आर वाला। जैसे वन ऑफ माई फ्रेंड है, उन्होंने दो इंटरव्यूज़ दिए थे कंटिन्यूसली, थर्ड अटैम्प्ट में उनकी ओ एम आर नहीं भरी गई। सोचो मतलब कितना ट्रॉमेटाइज्ड होगा उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए जिन्होंने दो इंटरव्यूज़ दिए and then in the next attempt itself उनकी ओ एम आर नहीं हुई है। तो you have to make sure O M R ले लो। देखो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बहुत छोटी है कि यार ओ एम आर खरीद के लाऊं मैं भरूं, बट अगर आपका ओ एम आर में इशू होगा ना, देन यू विल रियलाइज़ कि this is the biggest thing, क्योंकि अल्टीमेटली कुछ नहीं होगा, तुम्हारा नॉलेज वॉलेज कुछ चेक नहीं होगा, जस्ट ओ एम आर है ना वही तुम्हारी चेक होगी। अगर तुमने किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में ए डाला है वो चेक होगा, भले तुम्हारे आ रहा हो, तुम्हें मतलब ऐसा होना कि तुमने सी डालना था और ए डाल दिया तो वो चेक नहीं होगा, ठीक है। एक और चीज़ जो मैं क्लैरिफाई करूँगा यहाँ पे, कि आप मार्कर जो अपना वाइटनर होता है, सॉरी, ठीक है, वो लेके जा सकते हो, ठीक है, ये लेके जाओ। इस बार मैं लेके गया था, मेरा क्या है कि ओ एम आर का बहुत इश्यूज होता है और मैंने एक पर्टिकुलर टीचर से भी कंसल्ट किया था एंड he said कि आप लेके जाओ, कोई इशू नहीं है और कोई कोई मशीन वशीन कुछ ऐसा वो नहीं करती कि भाई तुम्हारा क्वेश्चन डिटेक्ट नहीं होगा। This is all the narratives जो इस बार मैंने यूज़ किया खुद ने और मैंने एक सर से भी बात करी थी तो ही ऑल्सो सेड कि तुम लेके जा सकते हो, तो कहीं ना कहीं कोई तुम्हारा क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर तुमने वाइटनर यूज़ किया। बट मेक श्योर कि वाइटनर एक दो या तीन क्वेश्चन में यूज़ नहीं हो, यूज़ हो। <clears throat> अगर कहीं बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाए ना, कि जैसे मान लो कि तुम्हारे बीस पच्चीस क्वेश्चन ही हो गए, अब तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, वहाँ पे यूज़, मतलब ऐसा कुछ वो करना ना कि जहाँ पे जो हार्म हो वो कम हो, मतलब इतना बड़ा अगर कोई रॉन्ग हो जाए तब यूज़ करना, बट लेके जा सकते हो आप, ठीक है। और एक दो क्वेश्चन में भी यूज़ करो, देयर इज़ नो इशू, कोई पर्टिकुलर गाइडलाइन नहीं है उस पर कि वाइटनर जो आप यूज़ करोगे उससे डिटेक्ट नहीं होगा, कोई ऐसा नहीं है। अल्टीमेटली वो मशीन है वो चेक करेगी, क्योंकि तब तक वाइटनर भी सूख जाता है, तो वो कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद में सत्तर टॉपिक से उसकी प्रैक्टिस हो जाएगी इस टेस्ट सीरीज से। होगी कैसे, मान लो क्वेश्चन आया हड़प्पा का, तुमने करंट पे कोई चीज़ न्यूज़ नहीं पढ़ी है तो वहाँ से ऐड ऑन हो जाएगी। सत्तर टॉपिक अगर आपको नहीं पता है तो इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने telegram का लिंक डाला हुआ है, वहाँ पे जाओ, फाइल्स में देखो सत्तर टॉपिक, पैंसठ टॉपिक लिखा हुआ होगा, तो वो निकालो और उसको देखो हर टॉपिक वाइज की क्या क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। उसके बाद में तुम्हारी इंडिविजुअल अप्रोच डेवलप होगी। अप्रोच का मतलब कि जैसे मेरी अप्रोच क्या है कि मैं हंड्रेड क्वेश्चन करूँगा, there is no other way round कि मैं इवन नाइन्टी नाइन भी मतलब ऐसा हो कि सोचूंगा कि एक और कर लेता हूँ, मतलब ये मेरी अप्रोच डेवलप हुई है इतने पीटीज देने के बाद में। ये हुई कब, जब मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था, तो उस time I had done around fifty to sixty test series, तो उससे मेरे को क्लैरिटी आ गई कि मेरे को अस्सी क्वेश्चन नहीं करने हैं, मेरे को करने हैं हंड्रेड क्वेश्चन। तो this was my own approach, you have to decide your own because you will going to appear in the pre, तो इट्स योर जर्नी, ठीक है। आपको ये चीज़ समझनी है कि मुझे अपनी अप्रोच डेवलप करनी है and that approach will be developed through your test series, right, getting it. तो ये काम करना है। उसके बाद में प्रैक्टिस, प्रैक्टिस किसकी, मान लो तुमने पॉलिटी पढ़ ली है, पी वाई क्यू कर लिए, तो टेस्ट सीरीज लगाओ ताकि प्रैक्टिस के लिए। मान लो आपने पार्लियामेंट पढ़ा है और कुछ बेसिक क्वेश्चन आपसे गलत हो गया स्पीकर या डिप्टी स्पीकर का, तो वो रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेजर उसके गोल होने चाहिए टेस्ट सीरीज़ के, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज़ में रेड फ्लैग क्या है, सबसे बड़ा रेड फ्लैग है ट्रैप वाला। ट्रैप वाला क्या है, अब जैसे किसी कोचिंग की आप दे रहे हो, जनरली अगर आपको सौ मार्क्स लाने हैं तो आप क्या करो, जैसे विजन की दे रहे हो तो विजन के कोचिंग के मैगजीन पढ़ लो तो आपके सौ एक सौ दस मार्क्स आ जाएंगे, डेफिनेटली आ जाएंगे। वन ऑफ माई फ्रेंड जिसके लास्ट ईयर उनके एक सौ बीस पच्चीस नंबर आ रहे थे विजन में, एंड we were like यार इतने मार्क्स कैसे ला रही बंदी, एंड ही सी सेड कि भाई मैं विजन की टेस्ट सीरीज़ वो अपना जो मंथली मैगजीन है वो पिछले एक डेढ़ साल से फॉलो कर रही हूँ, and that was the exactly reason कि she was getting around one twenty five one thirty marks in Abhyas also, ठीक है। बट फाइनल जब पेपर हुआ तब वो बोल रही थी कि मैं उसमें हूँ अभी, मतलब नाइन्टी वाली जोन में, नाइन्टी नाइन्टी फाइव वाली जो UPSC का पेपर हुआ था, गेटिंग it.
दूसरा है जो नॉर्मल बंदे, जैसे मेरा खुद का होता है कि मैं विजन की टेस्ट सीरीज़ दूंगा वो सत्तर नंबर आएंगे, अस्सी नंबर आएंगे, क्योंकि जिस अप्रोच में वो हमें चाहते हैं ना, वो अप्रोच मैंने कभी उनके हिसाब से किया ही नहीं है, ठीक है। तुम्हारा इंडिविजुअल एक वे निकालो, ठीक है। अब क्या होगा, बंदे का सत्तर नंबर आएगा तो ऑब्वियसली बंदा डीमोटिवेटेड हो जाएगा कि यार इतनी मेहनत कर रहे हैं फिर भी सत्तर नंबर आ रहे हैं। बट एक्चुअली सत्तर नंबर तुम्हारी गलती नहीं है, गलती उनकी है जो कोचिंग में बैठ कर टेस्ट सीरीज फ्रेम कर रहे हैं। कर कौन रहे हैं? बच्चे कर रहे हैं। बच्चे कौन कर रहे हैं? जिनको इंटरव्यू दिया है, ठीक है। और ऑब्वियसली एक मोमेंट में जब तुम कोई भी एंटरप्राइज कर रहे हो तो जब प्रॉफिट मोटिव तुम्हारा वो हायर नोट पे होता है ना, तो क्वालिटी कहीं ना कहीं डाउन हो जाती है। ऑब्वियसली बच्चों को बोला जाता है कि तुम toughest of the toughest paper बनाओ, एंड अल्टीमेटली पेपर जो विजन वाला है या फिर किसी का भी हो, बहुत टफ उस जोन में आता है कि यार तुम जो UPSC का लेवल है और जो ये लेवल है, तुम अगर एक मोमेंट के बाद में समझोगे कि बहुत डिफरेंट है, मतलब रात दिन का, not about vision itself, बहुत सारी कोचिंग है, बहुत सारी तो फैक्चुअल देती है, उनको पता ही नहीं है कि क्या UPSC पूछ रहा है। ऐसी मार्केट में जो नैरेटिव चला है उसी के बेसिस पर टफ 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 पेपर है तो टफ क्वेश्चन देंगे। They are not asking tough question, they are asking predictable questions from the seventy topics, and you have to focus on seventy topics more than other topics. अगर सेवेंटी टॉपिक्स पर फोकस किया तो your pre will be cleared, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब ये ट्रैप आपको डीमोटिवेट भी करेगा और अल्टीमेटली आपकी स्टडी को अफेक्ट करेगा। फिर आता सबसे बड़ा वैलिडिटी। अब कोई भी टेस्ट की वैलिडिटी चेक करने के लिए आपको ये देखना है कि उसका जो कंटेंट है, मान लो जैसे असार की रिपोर्ट है, ठीक है, जो सर्वे आता है ना असर वाला, उसमें क्या होता है, जैसे इस बार अभी आया था तो उन्होंने क्या किया, थर्टी फोर थाउजेंड जो रूरल स्कूल्स थी उनका एक सैंपल लिया है, ठीक है। इंडिया में छः लाख विलेज है, ठीक है, उसमें से थर्टी फोर थाउजेंड विलेजेस का उन्होंने सैंपल लेके एक एजुकेशन की रिपोर्ट बनाई, क्योंकि जो असार वाला सर्वे आता है वो ओनली रूरल एजुकेशन का आता है, ठीक है। स्टिल जो इंडिया में है उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने हर टेस्ट सीरीज़ के तीस तीस क्वेश्चन एक्सप्लेन किए, ठीक है। कोई मैंने पेपर सेलेक्टिवली यूज़ नहीं किया है कि भाई एक सब्जेक्टिव वो डिसीजन देने के लिए, मैंने रैंडम पेपर उठाए और वो उठाए दो हज़ार तेईस के, ठीक है, दो हज़ार तेईस के उठाए रैंडम पेपर। एंड तुम्हें ये आइडिया लगेगा ना कि एक साल पहले उन्होंने कैसे फ्रेम किया था और UPSC का पेपर कैसे आया था। Then you will be able to decide your own self, मतलब आप खुद के बेसिस पे डिसाइड करोगे कि इस टेस्ट की वैलिडिटी क्या है, UPSC के विज विज UPSC वाला पेपर जो ट्वेंटी थ्री में आ गया था, ठीक है। ये मैंने रैंडम पेपर लिए और उनके बिगनिंग वाले तीस क्वेश्चन डिस्कस किए। इसके थ्रू तुम्हें एक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि क्या एग्जैक्टली पूछ रहे हैं वो लोग। फिर तुम्हें समझ में आएगा ना कि कोचिंग का नेचर कैसा है। प्लीज़ बी विथ मी, आपको टेस्ट सीरीज़ वाला पूरा जो कन्फ्यूजन चल रहा है ना मार्केट में वो अच्छे से समझ आ जाएगा कि एग्जैक्टली गेम क्या है, ठीक है। फिर फ्रेमिंग वाला इशू, फ्रेमिंग में क्या है, उनको एग्जैक्टली जैसे सौ क्वेश्चन है ना, hardly thirty question are there जो उनको अच्छे से फ्रेम किए उन्होंने, या फोर्टी क्वेश्चन are there जिन्होंने अच्छे किए हैं, सिक्सटी क्वेश्चन are there जो पी वाई क्यू के बेस पे हैं, ठीक है। तो ये तुम्हें समझना है कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो वो फ्रेम कर रहे हैं वो पी वाई क्यू के बेसिस पे कर रहे हैं। तो आप पहले पी वाई क्यू करो ना, राइट। I hope कि आपको ये चीज़ समझ आ रही है कि what I am telling, कि उनका पेपर का जो फ्रेमिंग होता है, मतलब क्वेश्चन फ्रेमिंग होते हैं, वो कहाँ से होते हैं, वो जैसे आप देखोगे तो आपको समझ आएगा। फिर आता है सबसे बड़ा पर्पज़। पर्पज़ क्या है? Obviously to make the toughest of the tough paper, मतलब tough of the toughest paper. कितना भी टफ बना लो कि बच्चे को ऐसा है ना, उनके क्या होता है, जैसे मान लो किसी पर्टिकुलर कोचिंग के, अ, ट्वेंटी फुल लेंथ टेस्ट आ रहे हैं, ठीक है, तो उनके ट्वेंटी का ये पर्पज़ है कि ट्वेंटी पेपर में इतना टफ बना दो क्योंकि राइट वो question one of the toughest question होंगे। जो मान लो ट्वेंटी क्वेश्चन आप कर रहे हो तो there is probability कि वो बहुत टफ बनाते हैं, ठीक है, ये ओरिएंटेशन हो गया। Then आता है कि जो पी वाई क्यूज़, जो इनकी टेस्ट सीरीज़ बनती है ना, वो ऑलमोस्ट पी वाई क्यूज़ को बेस बना के बनती है, ठीक है। तो इससे क्यों नहीं अच्छा कि आप पहले पी वाई क्यूज़ कर लो। I hope कि आपको ये चीज़ समझ आ रही है कि जब उनका जो टेस्ट सीरीज़ का जो फंडामेंटल बेसिस है वो पी वाई क्यूज़ है, तो पहले आप उनको करो ना। I will explain you with the जो चार अच्छे कोचिंग्स हैं उनकी टेस्ट सीरीज़ को लेके, ठीक है। I hope कि ये आपको दोनों चीज़ें समझ आई, इंपॉर्टेंस क्या है और रेड फ्लैग्स क्या है टेस्ट सीरीज़ के, ठीक है। Then coming to this one कि which one is the best, because might भी बहुत सारे लोग होंगे, क्योंकि बिगनिंग में जब हम लोग तैयारी करते हैं तो we are not able to understand कि एग्जैक्टली कौन सी टेस्ट सीरीज़ हमें बेनिफिट करेगी, ठीक है। अब क्या करना है, टेस्ट सीरीज़ कौन सी बेस्ट होगी जो कहीं ना कहीं पी वाई क्यूज़ पे बेस्ड होगी, लेकिन डिटो क्वेश्चन रिपीटेड नहीं होगी, उनसे लिंक्ड होगी। Are you getting my point? अगर मान लो कि कल को वो कुछ एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि दिल्ली में क्या है, या यूटीज़ का क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि दिल्ली एज ए यूटी है तो उसका कौन सा आर्टिकल है, क्या है, कुछ नहीं, इस टाइप का। तो परसों जो क्वेश्चन आएगा वो पुडुचेरी वगैरह उनका आ सकता है। I hope कि ये आप लिंक कर रहे हो कि पी वाई क्यूज़ का मतलब ये नहीं कि दिल्ली को ही फिर इलाबोरेट करके पूछ लें, जो ये कोचिंग वाले पूछ रहे हैं। तो तुम्हें क्या करना है कि you have to understand कि उस थीम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछ रहे हैं या नहीं पूछ रहे हैं, ठीक है। <clears throat> फिर आता है nature of the question. Most of the question जो वहाँ पे पूछ रहे हैं वो ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि जो मेंस ओरिएंटेड होते हैं, एंड there is come possibility कि UPSC will ask you question on that matter, ठीक है, वो भी अपन डिस्कस करेंगे। Then pre specific question होते हैं कुछ। प्री स्पेसिफिक का मतलब <coughs> सॉरी, एक्चुअली मेरे को थ्रोट में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो क्या करना है आपको कि प्री स्पेसिफिक जो क्वेश्चन होते हैं उनको आइडेंटिफाई करना। आइडेंटिफाई करने के लिए what you can do is कि आप पी वाई क्यू करो, ठीक है, यहाँ से तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड होगी। Then देखो कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है या नहीं है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब कि जैसे मॉडर्न का उन्होंने अच्छे से क्वेश्चन दिए हैं, इकोनॉमी के अच्छे से दिए हैं, इवन UPSC भी कभी-कभी नहीं देता है। जैसे इस बार उन्होंने मॉडर्न के दो क्वेश्चन दिए, बट वो बाकी सब में एवरेज रखेगा, ऐसा नहीं कि बाकी सबके भी डाउन क्वेश्चन दे देगा, ठीक है। तो ये देखना है। Then तीस पैंतीस क्वेश्चन एवरेज होने चाहिए। एवरेज मतलब बिल्कुल मतलब ऐसे, अ, जो ईजीएस्ट होते हैं ना कि डी पी एस पीज़ क्या है, प्रीएम्बल में क्या क्या चीज़ें हैं, वो ऐसे क्वेश्चन होंगे। उस टेस्ट को हम लोग कर सकते हैं पैरामीटर के बेसिस पे कि हाँ this particular test series Actually meets the standards of the UPSC, right. उसका एक तो पी वाई क्यू से लिंक्ड हो, ऐसे नहीं कि डायरेक्ट उनका डिटो हो जो कोचिंग वाले कर रहे हैं, कंटेंट उनका रिलेवेंट हो, प्री स्पेसिफिक क्वेश्चन हो, मेंस वाले क्वेश्चन नहीं हो, ठीक है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो। मोस्ट ऑफ ट्राई करो कि आप 80% इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन वाली टेस्ट सीरीज़ को अटेम्प्ट करो, देन 30-35 क्वेश्चन हो जो ईजी हो, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज़ में क्या है, मैं विजन की डिस्कस करूँगा, सॉरी वाजीराम के करूँगा, नेक्स्ट की करूँगा, विजन की करूँगा एंड फॉरम की करूँगा। ये चार जो कोचिंग सेंटर है वो आज के टाइम में ठीक ठाक है इनका, ठीक है। तो मेरा कोई किसी से कोई वो नहीं है, ना मैं किसी से अटैच्ड हूँ, ना मेरे को किसी ने स्पॉन्सर किया है। तो सिंपल एज that कि इनका मैं एक रैशनल एंड जो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू है वो डिस्कस करूँगा, ठीक है, कि इनका तुम्हें क्या निकालना, मतलब एज ए एस्पिरेंट अगर मान लो कल को आप टेस्ट सीरीज़ दे रहे हो इन, इनकी कोई सी, तो तुम्हें क्या मिलने वाला, मतलब what you will get, right, and उनका क्या पर्पज़ है कोचिंग का, वो आपको समझ आ जाएगा कि वो कैसे फ्रेम हो रही है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है कि जो भी आपको कन्फ्यूजन है प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड कि आपको इस नोशन पे जाके आपको टेस्ट सीरीज़ लगानी है, ठीक है। ये कोई नेक्स्ट आई है इसका ओपन मॉक है, मैंने सारे 2023 के लिए, सो that कि तुम्हें समझ में आएगा ना कि 23 का पेपर कैसे आया है उसके बाद में, राइट। जब हम लोग बैकवर्ड में जाके एनालिसिस करते हैं तब चीज़ें समझ में आती है अच्छे से, ठीक है। अभी का भी मैं कर सकता था बट अभी का प्रॉब्लम ये है कि मोस्ट ऑफ द कोचिंग के आए नहीं है, ठीक है। चलो देन करते हैं फर्स्ट से start. First question is about essential religious practices, ठीक है। काफ़ी टाइम से मतलब नाइन्टी, सॉरी, ट्वेंटी एटीन से ये क्वेश्चन चल रहा है बिकॉज ऑफ सबरीमाला वाला क्वेश्चन, सबरीमाला हो गया, देन ट्रिपल तलाक वाला हो गया, हिजाब का क्वेश्चन आता है न्यूज़ में, ठीक है। इसकी वजह से ये पर्टिकुलर चीज़ काफ़ी टाइम से न्यूज़ में चल रही है पिछले 4-5 साल से। अब one thing that you need to understand is this कि इस टाइप की चीज़ें इज़ मोर मेंस ओरिएंटेड, मतलब दे विल आस्क कि how Supreme Court has interpreted this particular doctrine, या ये डॉक्ट्रिन एग्जिस्टेंस में कैसे आई है, क्या चीज़ें इसमें है, हिंदुइज्म में क्या है, इस्लाम में क्या है, देन सिखिज़्म में क्या है जो इसेंशियल प्रैक्टिस है, और क्या टेस्ट होते हैं उनके बेसिस पे इसेंशियल प्रैक्टिस को तुम एक किसी पर्टिकुलर प्रैक्टिस को बोलते हो कि ये इसेंशियल है या नहीं है, राइट। तो this more, this question is more about the mains वाला question, this you have to understand. मतलब अगर UPSC को क्वेश्चन देना है ना, मान लो फंडामेंटल राइट से, अभी तक तुमने <clears throat> 2000 से लेके 2023 तक के पेपर में देखा होगा, they are asking basic question fundament, basic question from fundamental rights. Basic का मतलब क्या है, राइट टू मैरी किसमें, ठीक है, देन तुम्हारा, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी वाला किसमें है, ठीक है, देन राइट टू इक्वालिटी किसमें आएगा, 21 इस बार पूछा मेंस में, ठीक है, देन 23 फोर्थ पूछा है। बेसिक सब्सटेंस पूछ रहे हैं, नॉट अबाउट दी अंदर जाके डेप्थ में चीज़ें जाके पूछ रहे हैं, ठीक है। अभी तक नहीं पूछा है। मेरा ऑब्जर्वेशन अभी तक ये है कि इस टाइप के क्वेश्चन मोर ऑफ मेंस ओरिएंटेड है और इस टाइप के क्वेश्चन तुम्हें मेंस के हिसाब से प्रिपेयर करने हैं, तो सीधा तुम इनको हटा सकते हो। ये मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि इन टाइप के बेसिक आपको पता हो कि ये एग्जैक्टली है क्या, इसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस एग्जैक्टली क्या है। अगर तुम्हें इतना पता है तो good, no need to know all these things, ठीक है। Then आओ, अब ये है, देखो इतने सारे बर्ड्स हैं, मान लो तुम में से जिसने तेईस का पेपर दिया है, तुमने लास्ट ईयर कितने बर्ड्स पढ़े होंगे? कोई आया? नहीं आया होगा। क्या आया इस बार? ओरेंगुटन आया, जो बर्ड्स और स्पीसीज में जो भी है दोनों चीज़ें, ओरेंगुटन आया और हनी भी आया। Nobody had the idea about these two, मतलब नो बडी का मतलब है कि एटी परसेंट जनता को नहीं पता था, हमें नहीं पता था, किसी को भी नहीं पता था। ओरेंगटन वाला एलिमिनेशन से निकला था कि तीनों ऑप्शन एलिमिनेट करके, हनी बीज वाला was there in the psychology, मेरे ऑप्शनल में केस स्टडी है तो वहाँ से निकल गया, ठीक है। तो ये फोकट के दो क्वेश्चन निकल गए, लेकिन my point is that कि ऐसे छुटपुट बर्ड्स बहुत हैं, बहुत सारे बर्ड्स हैं जो तुम मतलब वो पूरी ज़िंदगी लग जाएगी तुम्हें करते करते, बट इन सबको रैंडम बर्ड्स को नहीं करना है, पहली चीज़, क्योंकि बहुत बर्डन क्रिएट होगा, ना रिवाइज़ कर पाओगे, ना इतनी चीज़ें याद कर पाओगे, ऑनेस्टली सेइंग, क्योंकि एग्जाम में इतना प्रेशर होगा कि तुम कौन सा वल्नरेबल है, कौन सा क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, नहीं कर पाओगे। सिंपल एज that. कुछ चीज़ों को सिंपल रखो, don't make them confused, मतलब वो हैक्टिक मत बनाओ, कॉम्प्लिकेटेड मत बनाओ। पॉइंट is that कि अब स्पीसीज कौन से करो जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे जी आई बी न्यूज़ में चल रहा है पिछले काफ़ी टाइम से, ठीक है, great Indian bustard. And UPSC ने एक ऑप्शन में दिया था 2020 में ये क्वेश्चन कि great Indian bustard desert national park है। That means कि उनका कहीं ना कहीं माइंड इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे है। There is possibility कि इस साल आ सकता है 2023 में, सॉरी चौबीस में, ठीक है। तो चौबीस में आएगा तो तुम्हें जी आई बी का देखना है कि इसका बेसिक फीचर्स क्या है, क्या क्या मतलब कैसा एनिमल है, किस टाइप सॉरी कैसा स्पीसीज है, कैसा बर्ड है, क्या करता है, कहाँ पे इसका हैबिटेट है। जो बहुत बड़े बर्ड्स हैं ना, जिनको कि एक्चुअली कि हाँ इनको देखना है, उनको देखो, बड़ी मछलियों को देखो, छोटी छोटी को देखने में हज़ारों हैं, करोड़ों हैं bird species, you can't do everything, ठीक है। तो सिंपल एज that in question को नहीं प्रिपेयर करना है, ठीक है। मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूँ, बाकी तुम्हारी अपनी इच्छा है जो तुम्हें करना है, but I am talking from my personal experience कि तुम्हें अगर प्रोसेस को ईजी रखना है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाना है, हेक्टिक नहीं बनाना है और ज़्यादा वो मैकेनिकल नहीं बनाना है, तो इन सब चीज़ों को तुम स्किप कर सकते हो, ठीक है। ऑब्वियसली पी वाई क्यू है तो वहाँ से हो जाएगा, there is no means of this particular question. ये G E S C U P S C ने दो बार पूछा हुआ, तो पी वाई क्यू से तुम्हारा नॉलेज हो जाएगा। वाई you came here, मतलब क्यों अपना टेस्ट इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में पाँच मिनट तुम लगा रहे हो अपने प्री के स्पेसिफिक, मतलब वो एक क्रूशियल टाइम यहाँ पे लगा रहे हो जी ई एस सी में, जो ऑलरेडी दो बार पी वाई क्यू में पूछा हुआ, वहाँ से तुम्हारा कवर अप हो जाएगा। सिंपल एज that. तुम्हें यहाँ से अंडरस्टैंडिंग क्या लेनी है कि बाकी जो बॉडीज है इन्वायरमेंट में, that I need to prepare, ठीक है। मतलब ये भी क्वेश्चन इतना रिलेवेंट नहीं है, तीन के तीन क्वेश्चन अभी तक बेकार आए हैं, ठीक है। स्तूपा आर्किटेक्चर इस बार आया है, और तुमने देखा ना इस बार UPSC ने क्या क्वेश्चन पूछा है। UPSC is more interested about basic चीज़ कि स्तूपा आर्किटेक्चर में क्या होता था क्या नहीं है, बेसिक चीज़। मतलब इस बार क्वेश्चन पूछा था ना जो पी में आया था 2023 में, और इस क्वेश्चन को लिंक करो और उस क्वेश्चन को लिंक करो जो अभी 2023 में आया था, ठीक है, you will understand कि UPSC कैसे पूछती है और ये कैसे पूछती है। सिंपल एज that, सीधा हटा दो। वो बहुत बेसिक पूछते हैं, ओरिजिनेशन कहाँ पे हुआ। इन्होंने क्या पूछा है कि स्ट्रक्चर क्या है, इन्होंने मोर ऑफ आर्किटेक्चर वाला एस्पेक्ट पूछा है। UPSC सब पूछती है हिस्ट्री क्या है उसकी, है भले वो आर्किटेक्चर लेकिन उसकी हिस्ट्री क्या है, ठीक है, उसमें किसके रेलिक्स थे, तो उनके तीन स्टेटमेंट को एनालाइज करो, फिर इसको एनालाइज करो, then you will understand कि जो ये पूछ रहे हैं ना वो UPSC नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो फोर्थ वाला क्वेश्चन भी इतना रिलेवेंट नहीं है। Then coming to ये, अब देखो इतनी सारी वैक्सीन है जो ब्रॉडर है ना, जैसे मलेरिया वाला अभी चल रहा है न्यूज़ में, ठीक है, मलेरिया हो गया, बहुत ब्रॉडर चीज़ है जो बहुत मतलब एक मोर ऑफ ए पेंडेमिक वाला, जैसे कोविड नाइन्टीन का था, तो उसकी वैक्सीन हमें पढ़नी है और आया था क्वेश्चन, ठीक है। इस बार I think एक वोलबाचिया वाला मेथड आया था, वो भी इससे लिंक था, ठीक है। तो पॉइंट is that ना कि वो बहुत बड़ी चीज़ हो उसको करना है, हर चीज़ को, छोटी छोटी चीज़ को, वैक्सीन को तुम नहीं प्रिपेयर करके या नहीं कर सकते यार। तो मैं इस चीज़ों की समझ में थोड़ा लेट आएगा, क्योंकि मेरा तीन प्री का एक्सपीरियंस का ये बता रहा है कि I am getting around आराम से हंड्रेड प्लस, मतलब वन टेन उसमें थे, इस बार भी हंड्रेड प्लस आ रहे हैं आराम से, ट्वेंटी टू वाले में भी हंड्रेड प्लस थे। तो माई पॉइंट इज़ that कि इस टाइप की चीज़ें don't prepare them, क्योंकि यार ये छुटपुट चीज़ें हैं, बहुत छोटी चीज़ें हैं। प्रिपेयर ऐसी चीज़ें जो बहुत होलिस्टिकली वाली हो, जो ब्रॉडर चीज़ें हो। अब डिजीज़ में और वैक्सीन में ऐसी प्रिपेयर करो जो बहुत मतलब वाइड स्प्रीड पे उसका यूज़ हुआ हो, या फिर वो अभी ऐसा कुछ नया है, मान लो कल को एड्स की वैक्सीन आ जाए तो उसको प्रिपेयर करना है, क्योंकि because this particular incident is, जो पर्टिकुलर डिजीज़ है वो बहुत मतलब प्रोमिनेंट वाला है। जैसे उसका पूछा था उन्होंने, आ, एक क्वेश्चन था I think उन्नीस में पूछा था, हाँ हेपेटाइटिस वाला, जो दो बार पूछा है, क्योंकि वो बहुत बड़ा डिजीज़ है। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही है, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी आप हटा सकते हो। Then अब ये क्वेश्चन है जो क्या पूछा इन्होंने, क्लेडियोस्कोपिक इफेक्ट। UPSC कभी भी किसी ऐसी चीज़ का करंट अफेयर का डिटेल में नहीं जाता, उसका जैसे ग्रीन वॉशिंग है तो उसका डिटेल में नहीं गया कि ग्रीन वॉशिंग क्या है, ठीक है। फिर आया R two code of practices, ऐसे डिटेल में नहीं गया ये क्या है, किसने लॉन्च किया, नहीं, वो बस ये पूछता है R two code of practices है क्या, या ग्रीन वॉशिंग है क्या, या लेवेंट है क्या, तो बस इसको देख लो कि ये क्या है। Don't go in this descriptions, इतना सारा तुम नहीं प्रिपेयर कर सकते हो, बस ये देख लो कि ये पर्टिकुलर जो इफेक्ट पूछा है क्लेडियो इस पे जो भी है, इसको देख लो कि ये क्या है, क्या पता ऐसा क्वेश्चन आ जाए। वो पूछेंगे वन स्टेटमेंट में ये इससे रिलेटेड है, इससे इससे नहीं है, बस इतना देखना है, इसका डिस्क्रिप्शन मत देखो, इतना चीज़ें literally you will not be able to remember in the exam hall, इतना जब टफ पेपर आ रहा है, ठीक है। होपफुली आपको अभी तक छः क्वेश्चन समझ में आए होंगे। गिर फॉरेस्ट पी वाई क्यू है, वहीं से हो जाएगा, सेम पी वाई क्यू है, मतलब इनका जो टेस्ट सीरीज़ का ओरिएंटेशन है वो सेम, ये डिटो रिपीट कर रहे हैं यार गिर फॉरेस्ट, ठीक है, जो अपना गुजरात वाला लॉइन है, एशियाटिक लॉइन, मतलब इनको कोचिंग वालों को अभी ये नहीं पता है कि जो चीज़ डिटो आ गई है उसके आने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम है, मतलब वो ऑब्वियसली बंदा वहाँ से प्रिपेयर कर लेगा जब वो पी वाई क्यू करेगा। मान लो कि तुमने जैसे सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी जब 2020 वाला पी वाई क्यू किया होगा तब कर लिया होगा, तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली रिपीट हुआ 2022 में, तो ऐसा क्वेश्चन हार्डली एक दो हो गए जो एस्पिरेंट वहाँ से कवर कर लेगा ऑलरेडी।
देखो जो चीज़ प्री में, अब जैसे ये दोनों चीज़ें प्री में आई हुई है, ठीक है, that means कि option A and option two आप ऐसे ही टाइम वेस्ट कर रहे हो। Instead of this you should go to the P Y Qs and वहाँ से अपना कंसेप्ट क्लियर करो, यहाँ पे आने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन में। अब थर्ड वाला स्टेटमेंट ठीक है, बीकानेरी जो ब्रीड है इतना स्पेसिफिक नहीं जाएगा, बट जैसे खड़ाई कैमल में गया है तो क्या पता बीकानेरी ब्रीड में जा सकता है, ये ठीक है, इसको थोड़ा सा देख लो कि कहाँ कहाँ पे है क्या नहीं है, वो वाला एस्पेक्ट, ठीक है। Then धोले वाला, धोले वाला बहुत छोटू है बट पूछ सकता है, क्या पता, थोड़ा बहुत इसको देख लो। थ्री एंड फोर तार फिर भी ठीक है, फर्स्ट एंड टू का कोई रिलेवेंस नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी पी वाई क्यूज़ में है। मतलब इन लोगों को जो टेस्ट सीरीज़ बना रहे हैं ना, मेरा देखो उनसे कोई वो नहीं है, कोई गिला शिकवा नहीं है या फिर कुछ नहीं है, but the way they are preparing these actually लोगों का अटैम्प्ट ख़राब कर रही है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, लोग ये प्रिपेयर कर रहे हैं फिर उनके मार्क्स आते हैं सत्तर या सिक्सटीज़ में, ऑब्वियसली आएंगे क्योंकि तुम पी वाई क्यू नहीं कर रहे हो, और पी वाई क्यू करोगे तो इन दोनों ऑप्शन की नीड ही नहीं पड़ेगी। और अगर खड़ाई कैमल वाले को अगर अच्छे से करोगे कि इंडिया में कैमल स्पीसीज कहाँ पे है, तो इस स्टेटमेंट की भी नीड नहीं पड़ेगी। I hope कि आपको चीज़ें समझ आ रही है, ठीक है। रेडिएशन वाला अच्छा क्वेश्चन है, अभी तक का एक क्वेश्चन आया जिसकी पॉसिबिलिटी है पूछने की, क्योंकि इस बार उन्होंने मरकरी वाला पूछा था, ठीक है। Yes, this question is good, there is possibility of this question कि ये आ सकता हूँ, पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ, ठीक है। Then आओ appendix one of U N convention of the migratory species. देखो UPSC अगर गया ना, मान लो अपेंडिक्स वन और उसमें तुम क्या करो, डब्ल्यू पी ए है इनका देख लो, शेड्यूल वन में कौन सा है, शेड्यूल टू में कौन सा है, इनका मतलब इनका स्पेसिफिक देख लो कि इनमें क्या है। यार तुम नहीं प्रिपेयर कर सकते हो कि कन्वेंशनल ऑफ माइग्रेटरी जो बर्ड्स स्पीसीज वाला है उसमें कौन कौन सी है, उसमें अनेक्सर वन में कौन सी है, टू में कौन सी है। कल को वो साइट्स का पूछेंगे कि साइट्स के अनेक्स टू में क्या है क्या नहीं है, फिर वो क्योटो में जाएंगे कौन सी कंट्री उसमें है, कौन सी अनेक्स टू में, अनेक्स थ्री में। These are redundant question यार, इतना प्रिपेयर करते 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 मतलब बहुत डेप्थ है इन सब चीज़ों में। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये इतना वास्ट है, बस तुम जो इंडिया का डब्ल्यू पी ए है उसके सारे शेड्यूल अच्छे से पता होना चाहिए कि कौन सा बर्ड किस शेड्यूल में है, और जितना इंपॉर्टेंट बर्ड है वो जितने अच्छे शेड्यूल में होगा। ये भी थोड़ा सा ये बेसिक जो डब्ल्यू पी ए के नोट्स है मैंने अपने telegram चैनल पे डाल रखा है, जिसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाके देख लो। बेर एक्ट के नोट्स बनाए हुए अच्छे से, उसके बियॉन्ड कुछ नहीं आने वाला, ठीक है। मेरा अपना एक्सपीरियंस है, आप जाके देख लो, वहाँ पे सब मेंशन है ये सारा कुछ, ठीक है। तो ये नहीं प्रिपेयर करने की नीड है। I hope कि आपको ये समझ आ रहा है ना कि कल को वो लोग साइट्स का पूछेंगे, फिर उसका पूछेंगे अपना जो एक और कन्वेंशन है इसी के बेसिस पे, हाँ ट्रैफिक वाला, ट्रैफिक का पूछ लेंगे, फिर क्योटो का पूछ लेंगे, ठीक है। तो इतना you can't prepare, और इन चीज़ों को नहीं प्रिपेयर करना है, ठीक है। करोगे तो तुम्हारी मर्जी है, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। एंड अगर नहीं करोगे, मतलब इससे अच्छा है कि तुम अपना बेसिक्स पे ध्यान दो, इन सब उसमें टेस्ट सीरीज़ में टाइम वेस्ट करने से अच्छा है अपने बेसिक्स इंप्रूव करो, इन चीज़ों के पीछे नहीं भागना, ठीक है। अब ये same ditto P Y Q पूछा है, ठीक है, वो तो यहाँ से प्रिपेयर हो जाएगा अपना पी वाई क्यू से। Why you need to refer this particular test series for this particular question. ये तो जब आप 2022 का पेपर लगाओगे तो उसमें ऑब्वियसली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट सारा आ जाएगा, मतलब इन कोचिंग वालों को ये एग्जैक्टली टेस्ट सीरीज फ्रेम नहीं करने आ रही है कि किस बेसिस पे UPSC फ्रेम करेगा। UPSC ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्यों क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, उसके बेसिस पे किस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो फ्रेम नहीं करना आ रहा है। ये डिटो क्वेश्चन पूछ रहे हैं या डिटो नहीं पूछेगा, हार्डली एक आध क्वेश्चन डिटो पूछेगा, वो तुम्हारा पीवाईक्यू से ऑलरेडी हो जाएगा। Why you need to refer that question, ठीक है। ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन अच्छा है कि स्टेट जो गवर्नर वाला है, गवर्नर क्या करता है कि प्रेसिडेंट के लिए, प्रेसिडेंट के पास अपने बिल भेजता है कुछ, मतलब आर्टिकल 200 में है कुछ मतलब प्रोविजन से, तो वो काफ़ी इशू चल रहा है पिछले काफ़ी टाइम से, तमिलनाडु से लेके केरला से, जो अपोजिशन पार्टीज जहाँ पे रूलिंग में है वहाँ पे क्या हो रहा है कि मतलब जनरली वही लेजिस्लेटिव उनको थोड़ा वो हैम्परिंग करने के लिए गवर्नर को एज ए यूज़ कर रहे हैं वो लोग, मतलब मोर ऑफ ए उसको बोल सकते हैं कि भाई उनका अपना रिप्रेजेंटेटिव काइंड ऑफ, क्योंकि ऑब्वियसली उनके पास लेजिस्लेटिव पावर तो है नहीं, तो वो गवर्नर को यूज़ कर रहे हैं। This particular question is good, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी है, ठीक है, आज नहीं तो कल आ जाएगा, इस बार नहीं आया बट इसकी पॉसिबिलिटी है। This kind of question you need to follow, you need to do, ठीक है। उसके बाद में पोंगामिया is a promising, अब ये 2012 या 13 के क्वेश्चन में है। Why you need to refer this this thing जब वो ऑलरेडी पी वाई क्यू में है, वहाँ से हो जाएगा। तुम बताओ, तुम पहले पी वाई क्यू करोगे एंड then आके प्रैक्टिस करोगे इन सब की, इतना टाइम नहीं है। पी वाई क्यूज करो एक दो बार और ऐसे क्वेश्चन लगाओ जो इनसे रिलेटेड हो। कल को क्या पता कोई बायोफ्यूल का दूसरा सोर्स पूछ ले, ठीक है। तुम्हें क्या फोकस करना है कि बायोफ्यूल का नया सोर्स कौन सा आ रहा है, ऐसा कोई प्लांट व्लांट स्पीसीज मिला हो, मतलब प्लांट का कोई जो बायोफ्यूल का अच्छा सोर्स है उसको पढ़ो, रादर देन इनको दोबारा पढ़ो, ठीक है। I hope कि आपको समझ आया होगा। ये क्वेश्चन कभी नहीं पूछेंगे ऐसे। वाटर के बेसिक क्वेश्चन कैसे पूछ रहे हैं आप जाके देख सकते हो, रिवर वाला पूछेंगे और डैम्स वाला पूछेंगे, ठीक है। Then जो डिस्ट्रीब्यूशन है वाटर का वो दो तीन बार क्वेश्चन आ गया। ये ऐसी चीज़ें बेसिक चीज़ें नहीं पूछता UPSC, ये बहुत छोटी चीज़ें हैं मतलब, ठीक है, इनको सीधा हटा सकते हो। ये अच्छा है करक्यूमन, कुछ ऐसा होगा, इनको थोड़ा देख लो कि ये क्या है, ठीक है, इसकी पॉसिबिलिटी है इस क्वेश्चन की, ठीक है। न्यूज़ में है, sometime seen in the news, ठीक है, ठीक क्वेश्चन है, इसको देख सकते हो। Then अब percentage of water already P Y Qs में तीन बार आया हुआ है, 2011 I think 13 या 14 में और 21 में, ठीक है। तो जब पी वाई क्यूज़ में तीन बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, तो why you need to refer this particular test series for this question, समझ आ रहा है ये चीज़ें, ठीक है। Then coming to this question, ये क्या बोल रहे हैं, कोर एरिया, हाँ बायो स्फीयर रिजर्व का, बायो स्फीयर रिजर्व का तुम मैंने ऑलरेडी इसके वो एक पीडीएफ बना रखी है, चैनल पे ही है, telegram पे, वहाँ से रेफर कर लो, एक बार ही देख लो। बट ये ठीक क्वेश्चन है, मतलब इसको डायरेक्टली हम लोग हटा नहीं सकते। This is a good question, you need to practice this kind of question कि यार एक बार ही देख लूँ कि सही हो रहा है नहीं हो रहा है, बस ये क्वेश्चन ठीक है, इसको you can prepare, ठीक है। अब तुम आओ, इसने पूछा है प्रोग्राम का कोई वेक्टर बोर्न है disease control programme, UPSC programme and policies पूछता है वल्नरेबल सेक्शन की, हेल्थ, एजुकेशन, विमन, ठीक है, इसके अलावा नहीं जाएगा, सीधा हटा दो। You can't prepare everything, ठीक है, you can only prepare जो वो चाहते हैं, वो चाहते हैं सोशल जस्टिस वाली जो भी पॉलिसीज है उनको प्रिपेयर करना। नहीं अगर आपको ये चीज़ मतलब वो लग रही है कि मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ, तो जाके पास्ट ईयर के पेपर देख लो, ट्वेंटी ईयर के, तो मैं समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसकी पॉसिबिलिटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, ठीक है। ठीक क्वेश्चन है, मतलब देख लो एक बारी कि इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल क्या है, ठीक है, मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन है, इतना ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट भी नहीं है और इतना ज़्यादा घटिया क्वेश्चन भी नहीं है, ठीक है। This is I think third या फोर्थ क्वेश्चन है जो ठीक है, पोटेंशियल है जिसकी, ठीक है, आने की। उसके बाद में अटिंगल रिवोल्ट, अब ये थोड़ा बेसिक इसका स्ट्रक्चर देख लो, बेसिक मतलब वो देख लो कि किससे रिलेटेड है, बस that's it, ये ठीक क्वेश्चन है, ठीक है, इसको थोड़ा सा देख लो, ठीक है। Then Indian constitution सर्व कितनी बार आया, I think Indian constitution का पर्पज़ I think चार बार क्वेश्चन आया है या तीन बार तो डेफिनेटली आ गया है। कब आया, 2016 में आया, 20 में आया, 21 में आया, इस बार 22 में फिर से आया, ठीक है, या 23 में आया फिर से, ठीक है, चार बार क्वेश्चन आ चुका। दो there is no need to refer this particular question for that that concept, ठीक है, ऑलरेडी तुम्हारा पी वाई क्यू से वहाँ से हो जाएगा, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ द क्रॉप, यार बहुत ये ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछते क्रॉप का, वो क्रॉप्स पूछते हैं खुद, राइस पूछेंगे, वीट पूछेंगे, ठीक है, कॉटन पूछेंगे। ये क्लासिफिकेशन वाली बेसिक जो चीज़ें वो पूछते हैं ना, एसएससी, ये एसएससी वाले भी नहीं पूछेंगे, इस टाइप की चीज़ें नहीं पूछते हैं। They will ask you crops, उस क्रॉप में क्या चीज़ें हुई है, नई क्या हो रही है। जैसे मान लो कल को जीएम कॉटन आ जाए वो पूछेंगे, जीएम मस्टर्ड आ जाए पूछेंगे, ठीक है। फिर कल को मान लो ऐसा कुछ जीएम वीट आ जाए तो वो पूछेंगे, क्योंकि उनका ऑलरेडी फेवरेट टॉपिक है। Then कल को मान लो राइस, जैसे राइस इंटेंसिफिकेशन वाला क्वेश्चन आया था वो पूछेंगे, राइस का इश्यू क्या है, मीथेन निकल रही है तो मीथेन का पूछेंगे। ये पूछेंगे ऐसे जो ट्रेडिशनल क्रॉप्स है ना उन्हीं का पूछेंगे, बट उनके रिलेटेड करंट में क्या चल रहा है वो पूछेंगे। You need to understand this particular thing, right. नहीं समझ में आ रही है तो आ जाएगी, बट अभी आप बने रहो, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, पिछले चार पाँच साल से न्यूज़ में कभी भी पूछ सकता है UPSC का अगर मन हुआ तो <clears throat> बाकी पूछा नहीं अभी भी, बट you should know कि अरिबाडाज क्या है, ठीक है। Then ये क्वेश्चन ठीक है कि एक बारी थोड़ा बहुत अम्ब्रेला स्पीसीज, फ्लैगशिप स्पीसीज इनका देख लो, बेसिक क्वेश्चन है बट ठीक क्वेश्चन है, पूछेगा पॉसिबिलिटी कम है बट there is मतलब चांस कि ठीक क्वेश्चन है, कन, मतलब बेसिक कंसेप्ट का क्वेश्चन है, तो इसको, इसको एक बारी देख लो क्योंकि अभी तक पूछा नहीं है, ठीक है। Then आओ इसमें which of the following changes were brought about by the seventy third amendment, ठीक है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट का, लेकिन UPSC ने अभी तक सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में एक बार पूछा है इस टाइप का क्वेश्चन जो स्ट्रक्चरल क्वेश्चन है, बाकी इसका जो ऑब्जेक्टिव वाला है वो क्वेश्चन दो तीन बार पूछे तो ठीक क्वेश्चन है, ठीक है। अब तुम्हें क्या चीज़ समझ आई है इस पर्टिकुलर पेपर के अटेम्प्ट करने के बाद में कि हमने 25 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं अभी तक, ठीक है। 25 में से हार्डली 5-6 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनकी पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी मतलब वो अच्छे क्वेश्चन है, बाकी सारे क्वेश्चन कैसे हैं पी वाई क्यू से उठे हुए और डिट्टो उठे हुए, मतलब डायरेक्ट पूछ रहे हैं वो लोग, तो डायरेक्ट UPSC हार्डली एक आध क्वेश्चन पूछेगा, वो तुम खुद ही कर लोगे। क्यों यहाँ पे टाइम वेस्ट कर रहे हो, दो तीन घंटे में एक पेपर लगा रहे हो एंड then उसका रिवाइज कर रहे हो, अपने चार पाँच घंटे खराब कर रहे हो, मार्क्स कमाएंगे क्योंकि उनकी वैलिडिटी नहीं है।
पाँच छः क्वेश्चन अगर अच्छे पूछ रहे हैं पच्चीस में से, that means कि जो अगर हम लोग हंड्रेड के हिसाब से देखते हैं तो बीस टू पच्चीस क्वेश्चन इस टेस्ट सीरीज़ के अच्छे हैं। मान लो मैक्सिमम तीस क्वेश्चन अच्छे हैं, यार तीस क्वेश्चन के लिए तुम अपने चार घंटे ख़राब करोगे? Think about it, right? You need to think about it and you must think about it, because ultimately तुम्हारा टाइम ख़राब होगा, तुम्हारा जो क्रूशियल टाइम है कब भी जब भी तुम दे रहे हो, चार घंटे आराम से जाएंगे एक टेस्ट सीरीज़ में, एक टेस्ट देने में। तो don't waste your time on these test series. Specifically जो <clears throat> हम ये लोग डिस्कस कर रहे हैं ना कि टेस्ट सीरीज़ का बेनिफिट बस क्या होना चाहिए, वो मैंने ऊपर बिगनिंग में डिस्कस किया था, जो ब्लैक लाइन में लिखा हुआ था, ब्लैक लेटर्स में। जो रेड वाले थे वो तुमने देखे कि रेड फ्लैग्स कैसे बनेगा, और रेड फ्लैग्स यहीं से बन रहा है कि तीस क्वेश्चन ऐसे जिनकी पॉसिबिलिटी है, मतलब पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी बहुत सारे क्वेश्चंस की होती है, लेकिन पॉसिबिलिटी के बाद में कुछ क्वेश्चन होंगे जो हार्डली पाँच छः क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हाँ ये अच्छे क्वेश्चन हैं। तो my point is that कि हार्डली बीस टू पच्चीस परसेंट क्वेश्चन बन रहे हैं जो ठीक बन रहे हैं, पॉसिबिलिटी है उनकी, आने आने वहाँ पे एग्ज़ाम में आने का कोई वो नहीं है, जस्ट पॉसिबिलिटी है। तो अब तुम इतने मेच्योर और रैशनल इंसान होंगे ऑब्वियसली, क्योंकि एग्ज़ाम UPSC का प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपको यहाँ से सोचना है कि किस टेस्ट सीरीज़ को मेरे को करना है या किसको नहीं करना है, ठीक है। ये हो गया नेक्स्ट का। Then coming to vision, अब विजन का देखेंगे कि विजन ने किस टाइप के क्वेश्चन बनाए, उनके कितने क्वेश्चन तक ठीक बन रहे। बेसिक क्वेश्चन है इन्वायरमेंट का, ठीक क्वेश्चन है, मतलब ऑलरेडी पूछा हुआ फूड चेन का, तो तुम डायरेक्टली हटा सकते हो, नहीं हटाओ क्योंकि ये पी वाई क्यू का है, तो इन्होंने थोड़ा सा घुमा के पूछा है, डायरेक्टली नहीं पूछा जैसे UPSC ने पूछा था, ठीक है। तो you should attempt this question, ठीक क्वेश्चन है, मतलब ओके ओके, ठीक है, ये question. Then coming to this question, same question ऊपर वाला रेडिएशन वाला, यहाँ पे आयोनाइजिंग रेडिएशन का पूछा है, तो ऐसी चीज़ें you should know, ठीक है, क्योंकि UPSC उस टाइप के पूछ रहा है, तो ये भी ठीक क्वेश्चन है। सम वाला मत करो, क्यों देख रहे हो सारे सम वाले क्वेश्चन जब when you know कि सम will always right, ठीक है। उसके बाद में फ्लाई ऐश, अब इन्होंने ये पूछा है कि जो एग्जैक्टली जो करंट में UPSC क्या करेगी, करंट न्यूज़ से UPSC को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन में अगर करंट में कुछ आया तो they will ask you about fly ash, 2014 में पूछा हुआ है, जाके अभी क्वेश्चन देख लो 14-15 में, तो किस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहे हैं, you will understand that, ठीक है। तो ये इसका कंटेंट ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट क्या है कि you should know कि फ्लाई ऐश क्या है। UPSC कल को मान लो कोल में कुछ चेंजेस आए तो UPSC will ask you about the coal itself, not about the changes that have been brought in recent times, ठीक है। Then <clears throat> वही मैंने इतनी बार बोला है कि यार इन सब चीज़ों का नहीं प्रिपेयर कर सकते। जैसे अभी क्वेश्चन आपने ऊपर डिस्कस किया था ना अनेक्स वन का, जो कं-, ये कंजर्वेटरी माइग्रेटरी, माइग्रेटरी स्पीसीज वाला जो था, कंजर्वेशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज, तो इन्होंने पूछा ये इब का है जो भी है, तो इतना सारा नहीं प्रिपेयर कर सकते। You need to understand this, ठीक है, नीड टू अंडरस्टैंड this कि we can't prepare everything. कल को इन्होंने इब का दिया, कल को लिख का कुछ भी दे सकते हैं, ये वो बहुत सारी कन्वेंशन है, उसमें बहुत सारे स्पीसीज है, you can't remember all these things, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर पूरे पांच क्वेश्चन में अभी तक मेरे को दो क्वेश्चन लगे हैं जो थोड़े ठीक हैं, ठीक है। चलो then coming to this एम्बोडीड कार्बन कुछ होगा न्यूज़ में, एक बारी देख लो, you should know कि ये क्या है, एक बारी देख लो, क्या पता वो करंट में हो तो आ सकता है, ठीक है। UN Jan right to life in a clean and healthy environment, देखो अगर तुम्हें ये क्वेश्चन पूछा है लास्ट ईयर 2021 पूछा तो उससे उन्होंने पी वाई क्यू से फ्रेम किया क्वेश्चन, ठीक है। पहली चीज़ मेरा क्या ओपिनियन रहेगा कि यार यूएन में इतनी सारी चीज़ें हैं, you can't prepare all these things. Basic UN का देख लो कि उंगा में क्या होता है, यूएन में क्या है, यूएनएससी में क्या है, ठीक है। फिर देख लो तुम कि ट्रस्टीशिप काउंसिल क्या है, जो इनके सिक्स मेजर ऑर्गन्स है उनका। उसके बाद यार कुछ भी पूछ सकता है। लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आया था उसमें कुछ बहुत एक्सट्रीम था, वो भी सही किया था। And we can't prepare everything, you have to understand this, right. इस क्वेश्चन को तुम सीधा हटा सकते हो। Then coming to this, ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, करंट का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको देख लो कि कौन सा न्यूज़ में था। फिर मान लो इन्होंने तो कुछ और पूछा है कि भाई एलिफेंट विस्पर्स वाला कुछ ऑस्कर मूवी, वो कुछ मूवी वगैरह बनी होगी इसमें, तो उसके बेसिस पे इन्होंने पूछा है। बट you should know कि मान लो जो भी है, ठीक है, जो भी न्यूज़ में रहा हो, मिला हो जिसको, तो you should read about that particular national park, not about कि उसको दिया क्या है। जैसे इन्होंने लास्ट में यहाँ पे दिया है कि आ, ये कटियाकुनम जो भी है, Kattiyanakun is one of the major tribe, ये एक इसका क्या है, मतलब इसका कोर एस्पेक्ट है। ये कल को पूछ सकते हैं कि इससे कौन सी रिवर जा रही है, वो तैयार करो, मतलब जो इसका कोर एस्पेक्ट है ना वो, रादर देन कि किसको मूवीज़ में वो मिला है। UPSC will not ask that same thing, ये फ्लाई ऐश वाली, you should know कि फ्लाई ऐश है क्या, रादर देन कि वो क्या क्या उसके परसेंटेज में चेंज हुआ है, ठीक है। Then coming to this, यार ये क्वेश्चन, अब प्लांट के स्पीसीज बहुत न्यूज़ में रहते हैं, ठीक है, हज़ारों स्पीसीज हैं, you can't prepare everything, but what you can do is, मैं अपने telegram चैनल पे डाउन टू अर्थ के दो साल के नोट्स डाल दूंगा, अभी नहीं बट वो अप्रैल या मार्च में डालूंगा, वहाँ से देख लेना, जो न्यूज़ में हो उनको कर लेना, because down to earth only the authentic source of the environment. जितने कवर होने होंगे, बाकी इन सबको तुम याद नहीं रख सकते हो यार। वहाँ पे कोई अगर जी I tag वगैरह दिया है तो ठीक है, नहीं तो छोड़ दो, ठीक है। ये थोड़ा सा देख लो कि भाई हाइपर एक्यूमुलेटर प्लांट्स कौन से, क्या पता न्यूज़ में हो, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, टेंथ वाला। Then coming to this Rajya Sabha election, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। सिक्स शेड्यूल का, वहाँ से अपना जो सिक्स शेड्यूल वो है लक्ष्मीकांत से, वहीं से हो जाएगा, बट इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक क्वेश्चन है कि इन्होंने इंप्लीकेशन का पूछा है कि क्या इंप्लीकेशन होंगे, which of the following effects on the governance structure, मतलब क्या इंपैक्ट होगा, ठीक है, प्रैक्टिस के लिए अच्छा क्वेश्चन है। Then fundamental rights का देखो बेसिक क्वेश्चन है, ठीक क्वेश्चन है, प्रैक्टिस हो जाएगी। <coughs> अब ये कुछ रैंडम क्वेश्चन होते हैं, इनको either you can leave, otherwise तुम्हें अभी जैसे आईपीसी वगैरह आ गए लेटेस्ट, तो उनके प्रोविजन देख लो, इनके मत देखो, ठीक है। Then coming to this speaker और डिप्टी स्पीकर, वो वहाँ से देख लो लक्ष्मीकांत से, कितनी बार UPSC ने I think deputy speaker और स्पीकर का चार से पाँच बार क्वेश्चन पूछा हुआ, मेंस में भी एक दो बार पूछा हुआ है, ठीक है, वहाँ से तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो इसमें कुछ नया नहीं है, सेम कंसेप्ट है पी वाई क्यू का, ठीक है। अब देखो then coming to this, यार इतना ये भी क्वेश्चन मेरे को थोड़ा सा एबसेट लग रहा है, क्योंकि UPSC जो बॉडीज पूछ रहा है ना, वो आइदर तो डब, जो इन्वायरमेंट के एक्ट है उनकी पूछ रहा है और दूसरे पूछ रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, तो उन सब बॉडीज़ मत प्रिपेयर करो, I would suggest, बाकी तुम्हारी अपनी चॉइस है, ठीक है। ये ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। पीआरआई का क्या क्वेश्चन आता है, आइदर उनका स्ट्रक्चरल पार्ट जो ऊपर, अ, I think next वालों ने पूछा था ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, या उनका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव, ठीक है। ये question that you should know कि इनका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव क्या है <coughs> और मतलब बेसिक चीज़ क्या। अब ये इन्होंने कहाँ पे वो क्वेश्चन बनाया कि ये जो प्लान है वो कौन मैंडेटेड करता है, जो भी है इकोनॉमिक डेवलपमेंट सोशल जस्टिस, तो देख लो, बट ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि जितना UPSC क्या पूछ रही है उसका स्ट्रक्चर पूछ रही है और एम्स एंड ऑब्जेक्टिव पूछ रही है, ठीक है। सेक्युलरिज्म के डेफिनेशन देख लो यार, ये उसके हिसाब से बना रहे हैं, ठीक क्वेश्चन है। इंटर स्टेट काउंसिल अच्छा क्वेश्चन है, you should know that, ठीक है। यील्डिंग एंड फ्लोर मीन्स, ये इतने पार्लियामेंट के ऐसे क्वेश्चन पे नहीं जाएँगे, ठीक है। ये बहुत रद्दी क्वेश्चन है पार्लियामेंट के, पार्लियामेंट के वो फंडामेंटल अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं, you should know that. Monetary, ये मॉनिटरी और फिस्कल पॉलिसी बहुत अच्छा है and this question is very good, मतलब I would say कि अ-, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसको करो। ये port sector, port sector generally UPSC पूछेगा मेंस में, और अगर प्री में पूछना है तो स्टैटिक पूछेगा, जैसे इस बार पूछा था मुंद्रा पोर्ट कहाँ है, ऐसे नहीं पूछा है ये। ये देख लो कि जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहाँ से, ये इस बार अभी जैसे, हाँ हाँ ये ट्वेंटी थ्री का ही है ना, तो देखो ये एक चीज़ है जो इन्होंने कहीं ना कहीं लिंक्ड हो रही है। Jawaharlal Nehru is the first hundred percent land lord, land lord major port in India. तो ये थोड़ा बहुत देख लो कि कौन सा पोर्ट कहाँ पे है, ये नहीं पूछता अभी तो मैं समझ में आया ना। इस बार पोर्ट का क्वेश्चन UPSC ने भी दिया था और पोर्ट का क्वेश्चन विजन ने भी दिया था, बट विजन का क्वेश्चन देखो और UPSC का क्वेश्चन देखो, ठीक है। पोर्ट का क्वेश्चन पोर्ट न्यूज़ में था, that's why UPSC asked, and port news में था, that's why vision we asked, but उन दोनों की अप्रोच देखो, ठीक है। ये तुम्हें समझ में आएगा कि ये कैसे <coughs> वो हो रहा है, कि वो लोग क्या पूछ रहे हैं। जैसे फ्लाई ऐश न्यूज़ में है तो UPSC पूछेगा कि फ्लाई ऐश है क्या एग्जैक्टली, क्या क्या उसके अंदर कंपोनेंट्स हैं, बट ये विजन वाले और ये क्या पूछेंगे कि फ्लाई ऐश कितना परसेंट मैंडेटरी हुआ है। You need to understand this basic difference, और ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, ठीक है। Then coming to this question, administrative price mechanism, ये ठीक क्वेश्चन है क्योंकि एनर्जी सेक्टर वाला है तो एक बार देख लो कि क्या प्राइसिंग मैकेनिज्म है, ठीक है। भूटान लीज डेवलप, यार इतना सारा तुम नहीं कर सकते हो, इतना सारा प्रिपेयर, बट अंडरस्टैंडिंग के लिए देखना है तो देख लो, बट इतना कोई नीड नहीं है, ठीक है। जीएनपी, हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है इकोनॉमी का, ये कर लो, ठीक है, हो जाएगा, मतलब ठीक क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, मतलब वेरी गुड क्वेश्चन है जो अभी करंट में चल रहा है। ऐसे अच्छे क्वेश्चन है ये, जो एनालिसिस वाले क्वेश्चन आते हैं ना, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है, you should do these question, ठीक है। डिसइन्वेस्टमेंट नहीं पूछेगा ऐसा, ठीक है, वो ये पूछ सकता है कि डिसइन्वेस्टमेंट की वजह से क्या हो रहा है या फिर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, काइंड ऑफ क्वेश्चन, बट ऐसे नहीं पूछेगा। ये असेट वाला क्वेश्चन ऑलरेडी 2019 में पूछा हुआ, तो तुम्हारी जो कल मैंने मैक्रो इकोनॉमिक वाला वीडियो डाला था उससे कवर हो जाएगा। Why you need to refer this question, यहाँ से क्यों वो करना है, ठीक है। Then अब ये थोड़ा सा वो है global systematically important bank, there is possibility कि बैंक का वो लोग पूछते हैं, जैसे स्मॉल फाइनेंस बैंक का पूछा है, पेटीएम बैंक का पूछा है, थोड़ा बहुत बेसिक देख लो, ठीक क्वेश्चन है, ठीक है। Then coming to saving households, ये जो हाउस होल्ड्स की सेविंग है, ये क्वेश्चन इस बार भी I think external borrowing वाले में आया था, इससे पहले भी सेविंग का आया था, तो सेविंग का थोड़ा सा आइडिया लगा लो, ठीक है।
तो अब तुमने देखा है कि जो हमने ये टेस्ट सीरीज विजन वाली डिस्कस करी है ना, इसमें थोड़े अच्छे क्वेश्चन हैं। अच्छे का मतलब टफ क्वेश्चन हैं, लेकिन एक सेकंड है ना, हाँ कितने हमने अराउंड तीस क्वेश्चन डिस्कस किए ना, तो लगभग टेन एक क्वेश्चन तक ठीक है, मतलब टेन नाइन टेन तक पॉसिबिलिटी है कि ठीक है क्वेश्चन। बाकी इन्होंने भी जो अपना बेस बनाया हुआ ना वो पी वाई क्यूज़ के बेसिस पे ही बनाया हुआ है, राइट। I hope कि आपको ये चीज़ समझ आ रही है कि what I am saying, कि जो इनका टेस्ट सीरीज़ बनाने का जो बेस है ना वो पी वाई क्यूज़ ही है। तो सबसे पहले तुम पी वाई क्यूज़ करो, then इनकी टेस्ट सीरीज़ में आओ, ठीक है। बट इसके तीस क्वेश्चन हमने जो एनालिसिस करे हैं उसमें टेन क्वेश्चन are there जिनकी पॉसिबिलिटी है, टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन ठीक अमाउंट में क्वेश्चन है जिनकी पॉसिबिलिटी है कि वो लोग पूछ सकते हैं। मान लो तीस में से हमने दस बारह क्वेश्चन उठाए तो अराउंड मान लो कि तुम्हारे चालीस क्वेश्चन ऐसे होंगे, चालीस टू पैंतालीस क्वेश्चन जो सौ क्वेश्चन में से अच्छे क्वेश्चन होंगे, पॉसिबिलिटी अच्छी है, तो ये फिर भी अच्छे क्वेश्चन दे रही है, ठीक है। ये this particular coaching institute is providing you good amount of question जिनकी पॉसिबिलिटी अच्छी है, राइट। तो ये हो गया विजन का, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ आ रही है कि मैं किस कंटेक्स्ट में बात कर रहा हूँ, ठीक है। Then coming to Forum I S, इनका हम लोग देखेंगे कि इनका टेस्ट कैसे रहता है। ये I think मैंने कहीं से लिया है ट्वेंटी थ्री का, ठीक है, ठीक है। The first very first question is about the financial sector. अच्छा क्वेश्चन है कि एन बी एफ सी का है, ये भी तुम्हारा पी वाई क्यूज़ में UPSC ने दो तीन बार पूछा हुआ है। Small finance bank already I think सत्रह में पूछा हुआ है, तो वहीं से उठा हुआ क्वेश्चन है, बट ठीक क्वेश्चन है, एक बार ही देख सकते हो, ठीक है। Then ये अच्छा कंसेप्ट है, you should know कि पिगोवेलियन, ये पिगोवियन टैक्स क्या होता है, ये ठीक क्वेश्चन है, ठीक है। Then coming to this front running, recently थी इन न्यूज़, देखो इस बार आया था ना बीटा, तो क्या पता ये ऐसे क्वेश्चन आ सकते हो, तो एक बार इन इन सब चीज़ों को कुछ देख लिया करो, ठीक है। Then fourth वाला क्वेश्चन बोल रहा है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का, वो बहुत घटिया क्वेश्चन है, बट इनका बेसिकली ये देख लो कि ये कौन कौन सी गुड्स है, ठीक है। गिफिन गुड्स वगैरह है, नॉर्मल गुड है, पब्लिक गुड है, प्राइवेट गुड है, क्योंकि लास्ट टाइम माइक्रो इकोनॉमी के दो क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। <clears throat> तो इनको एक बार ही देख लो, ठीक है। Then ditto P Y Q का रिपीटेड है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये क्वेश्चन आया है जो आ, इस बार ये ट्वेंटी थ्री का पेपर है ना, इस बार UPSC में आया था, central bank digital currency. UPSC ने क्या पूछा था और इन्होंने क्या पूछा था, थोड़ा सा डिफरेंट है बट ठीक है। ये क्वेश्चन वॉज there क्योंकि करेंसी वाला UPSC पूछती है, तो ये क्वेश्चन एक ऐसा है जो पी वाई क्यू मतलब UPSC के पेपर्स में आया, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इनके क्वेश्चन अभी भी फिर भी ठीक है। Then coming to ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस का है, इक्कीस का नहीं बाईस का, डिट्टो पी वाई क्यू है, तो इसको हटा सकते हो, there is no need to refer, क्योंकि ये डायरेक्टली पी वाई क्यू है, there is no effort कि इन्होंने क्वेश्चन को कुछ थोड़ा डिफरेंट वे से पूछा है, ठीक है। Then alternative investment fund, I think इन्होंने इस बार पूछा है UPSC ने ए I F S वाला प्री में, या उससे कुछ रिलेटेड था, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, you should know this thing. Then F D I, F D I का भी अब ये है कि ये प्रोहिबिटेड वाले सेक्टर मतलब पूछ सकते हैं, पॉसिबिलिटी है, लेकिन UPSC F D I में बेसिक पूछेगा, ठीक है, बेसिक कर लो रादर देन this.
ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है जी, अपना जीडीपी का, ये भी ठीक क्वेश्चन है। Then like मोस्ट, हाँ ये अच्छा है कि इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट कौन सा होगा। अब ये है कि UPSC ने लास्ट ईयर एक क्वेश्चन पूछा था इन्फ्लेशनरी इफेक्ट वाला, उससे लिंक्ड हो गया क्वेश्चन आया, ठीक है। ये भी सर्कुलर ट्रेडिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी स्कीम्स यहाँ से नहीं पूछेगा, सीधा हटा दो, स्कीम्स हमेशा हेल्थ एजुकेशन उससे पूछेगा। Then coming to resource utilization, ऐसे क्वेश्चन सिंपली छोड़ सकते हो। ये फंड वाला ठीक है क्योंकि ये बहुत बड़ा फंड है, तो इसको एक बार ही देख लो। जो बड़ी चीज़ें हैं उनको एक बार ही देख लो कि क्या है। लोन रिटर्न ऑफ, देखो अगर एनपीए में कुछ लेटेस्ट हुआ ना तभी पूछेंगे, ये चीज़ें पूछनी <clears throat> थोड़ा सा डिफिकल्ट है because पिछले दस साल से ये चीज़ें चली आ रही, बट UPSC ने क्या पूछा है, इंटर क्रेडिटर एग्रीमेंट, ठीक है, ऐसी चीज़ें पूछ रहे हैं। तो कुछ नया एग्रीमेंट हुआ तो उसको पूछेंगे, मतलब जो एनपीए में नई चीज़ हो रही है उसको पूछेंगे रादर देन this, ठीक है। Then coming to, यार ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, छोड़ सकते हो। Commission on air quality management अभी आया है, <clears throat> अच्छा क्वेश्चन है एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए। This question can be asked क्योंकि स्टैचुरी बॉडी है तो वो पूछ सकता है, ठीक है। नॉनी फ्लोट्स, यार इतने सारे वो है <coughs> सॉरी, इतने सारे मतलब ये है अपने क्या बोलते हैं इनको, केमिकल्स टॉक्सिक, ठीक है। तो कुछ चीज़ों को प्रिपेयर कर लो, बट सबको प्रिपेयर करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। मतलब एक बारी बेसिक देख लो कि क्या है, but there is no need to focus on much, मतलब ज़्यादा फोकस नहीं करना। ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। एंड then ये सेम ऐसी चीज़ें तो ज़्यादा यार इतनी मत करो। ये विलायत किलर, ये प्रॉस्पेरस जुलीफेरा ऑलरेडी पूछा हुआ है दो हज़ार अठारह में, तो वहाँ से देख लो, ठीक है। मीडिया हाइपोथेसिस, अब ये वन मार्कर बहुत चीज़ें पूछ रहे हैं, अगर अच्छा हो तो एक बार ही देख लो, मतलब सिंगल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, ठीक है। सीएम इनिशिएटिव ये मैंग्रोव का है, ठीक है, तो मैंग्रोव का देखो रादर देन इस इनिशिएटिव को देखो, ठीक है, क्योंकि इनिशिएटिव वो लोग हेल्थ एजुकेशन उसमें पूछ रहे हैं, ठीक है। किलिंग का इन्होंने मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल वो पेपर बना दिया है, वो सारे क्वेश्चन ऐसे सत्तर थीम वाले उसी से लेके, ठीक है। बट UPSC थोड़ा सा रैंडम रखेगी, मेक श्योर that, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, biodiversity heritage site, this is the best question, ठीक है। तो अब हमने क्या है कि फॉरम का देखा है तीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन में से अराउंड पंद्रह क्वेश्चन है जो अच्छे हैं, ठीक है। अच्छे मतलब पंद्रह से बीस क्वेश्चन होंगे जिनकी पॉसिबिलिटी अच्छी है। That means कि ये लोग ठीक टेस्ट बना रहे हैं। इन्होंने इनका मेजर फॉल्ट कहाँ पे आ रहा है कि ये लोग बहुत ईजी पेपर बना रहे हैं। मतलब तुम फॉर्म वाला दोगे तो 110 120 मार्क्स आएंगे, विजन वाला दोगे तो 70 मार्क्स आएंगे, ठीक है। विजन वाले थोड़े क्वालिटी के हिसाब से विजन का बिट अच्छा है, थोड़ा मतलब वो है क्या बोलते हैं अपना कॉम्प्लिकेटेड नहीं, इसको बोलेंगे टफ है, लेकिन मार्क्स इतने आएंगे अस्सी तक आएंगे तुम्हारे, नब्बे अस्सी तक, ठीक है, अगर तुम विजन के मैगजीन नहीं पढ़ रहे हो तो। बट क्वालिटी के हिसाब से, टफनेस के हिसाब से ये ठीक पेपर है, ठीक है। विजन को तुम अटैम्प्ट कर सकते हो, बट इनका वाजीराम का थोड़ा, अरे सॉरी अपना ये फॉरम का थोड़ा सा ईजी पेपर आएगा, तो तुम्हें उसमें ईजीनेस वाले जोन में नहीं रहना, एक पेपर को टफ भी लगाना है, ठीक है। इनके क्वेश्चन फिर भी ठीक है। Then coming to सबसे रेप्यूटेड कोचिंग वाला अपना वाजीराम का, ठीक है।
अब देखो कि इनका क्या है। पहला क्वेश्चन नॉमिनल और रियल जीडीपी, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है। विजन वालों ने भी ऊपर इसी क्वेश्चन को कवर कर रखा था, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। ये सबसे अच्छा क्वेश्चन है कि एनालिटिकल पूछ रहा है। देखो इनकी एक अच्छी चीज़ है कि इनका इकोनॉमी का जो भी पेपर बना रहा है ना, बहुत अच्छे क्वेश्चन बना रहा है, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये UPSC ऐसे पूछती है एनालिसिस वाले कि इन्फ्लेशन बढ़ेगी तो क्या पड़े-, पड़ेगा। ये क्वेश्चन है जो तुम्हें यहाँ पे लगाओ, ये तीनों क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, ठीक है। ये जी ट्वेंटी समिट, अब इस बार देखा UPSC ने क्या पूछा, बट इनका थीम फिर भी ठीक था कि जी ट्वेंटी समिट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये ठीक क्वेश्चन था। गोल्ड, अब बॉन्ड, ग्रीन बॉन्ड क्या है, इसका थोड़ा बेसिक देख लो, ठीक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। ऑनलाइन गेमिंग कभी नहीं पूछेंगे, ये सबसे घटिया क्वेश्चन है, इसको सीधे हटा दो, ठीक है। Then coming to this question की गुड्स एंड सर्विसेज ऑलरेडी तुम वहाँ से कर लोगे, देयर इज़ नो नीड कि तुम इस पर्टिकुलर चीज़ को रेफर करो, इस क्वेश्चन को हटा सकते हो, ठीक है। ये अच्छा है, डाउनवर्डिंग जो स्लोपिंग यील्ड कर्व होता है उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये बॉन्ड यील्ड वाला ऑलरेडी उन्होंने पूछा था, उन्होंने थोड़ा घुमा के पूछा है क्वेश्चन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। ओपन ऑफर है, अब देख लो कि ओपन ऑफर इतना इंपॉर्टेंट है या नहीं है, ठीक है, ठीक क्वेश्चन है। श्योरिटी बॉन्ड वाला, बॉन्ड वाला क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जैसे उन्होंने एलिफेंट बॉन्ड वाला या I think, अ, एक बॉन्ड का क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा था उन्होंने 2018-19 में, इस बार लास्ट ईयर फिर से पूछा था इन्फ्लेशन एडजस्टेड बॉन्ड्स वाला क्वेश्चन, तो बॉन्ड्स वाला क्वेश्चन दे आर आस्किंग, ये भी अच्छा है, ठीक है। Then checks and balance Indian polity, थोड़ा तुम्हारा कंसेप्चुअल पोर्शन रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> बेसिक स्ट्रक्चर वाला सेम 2020 का पी वाई क्यू है, तो वहाँ से कर लो, यहाँ से क्यों कर रहे हो, ठीक है। देन ये सेम क्वेश्चन मनी बिल इस बार आया है, मतलब इस बार मनी बिल और फाइनेंस बिल आ गया, मतलब ये ऑल्दो 23 का पेपर है तो ये तुम्हें वहाँ से पता हो गया क्योंकि ये पी वाई क्यू में बहुत बार पूछा है, ठीक है। ये 2023 का इनका विजन का पेपर है, वाजीराम का सॉरी, और 23 का पेपर जो आया था UPSC में, हम लोग उसको लिंक करके देख रहे हैं, ठीक है। मनी बिल पूछा था बट इन्होंने फाइनेंस बिल नहीं पूछा, तो UPSC का you can think कि वो लोग अगर मनी बिल पूछ रहे हैं तो वहाँ पे <clears throat> there is possibility कि वो लोग फाइनेंस बिल भी पूछ रहे हैं। तो दिस टाइम वो लोग मनी बिल से थोड़ा सा आगे गए, मतलब पास्ट में वो लोग क्या करते थे कि मनी बिल अगर पूछ रहे हैं तो जैसे मनी बिल उन्होंने I think 13 में पूछा है, देन 18 में पूछा है, अ, एक साल और या 16 या 15 में पूछा है। दिस टाइम उन्होंने जो दूसरे मनी बिल है उसमें चले गए, मतलब जो फाइनेंस बिल है उसमें, <clears throat> लेकिन जो कोचिंग वाले हैं वो वहीं पे हैं अभी तक मनी बिल में, ठीक है। तो this thing you need to understand कि अगर UPSC एक पर्टिकुलर क्वेश्चन का कोई भी थीम का क्वेश्चन उठा रहा है, जैसे मान लो डब्ल्यू पी ए में वो लोग स्टैचुरी बॉडी पूछ रहे हैं, तो कल को वो ई पी ए में जाएंगे, देन पर क्या पता 25-26 में वो लोग आ जाएँ उसमें एन जी टी में, ठीक है। फिर जैसे ये एयर पोल्यूशन वाला क्वेश्चन था तो इसमें स्टैचुरी बॉडी का पूछ सकते हैं, दिस डिपेंड्स ऑन दी जो उनका मूड है, but this is how they will go, ठीक है, जैसे यहाँ पे गए, ठीक है। Then coming to this question, हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है एफ आर का, तो you should know और ये क्वेश्चन तुम्हारे गलत नहीं होने चाहिए। जब भी तुम टेस्ट को अटेम्प्ट करो मेक श्योर that जो बेसिक क्वेश्चन है मतलब अब UPSC क्या कर रही है कि फंडामेंटल राइट से they are asking basic question very basic और इन्होंने यहाँ पे बेसिक क्वेश्चन पूछा है, ठीक है अच्छा क्वेश्चन है। ईडी का क्वेश्चन है, अब ईडी का there is possibility कि ये लोग मेंस के हिसाब से पूछ सकते हैं जी एस टू या जी एस थ्री में बट प्री में थोड़ा सा कम पॉसिबिलिटी है तो तुम इस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो। जैसे सीबीआई है बॉडीज़ में जनरली वो लोग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में पूछ रहे हैं स्टैचुरी बॉडी में नहीं जा रहे हैं, ठीक है तो तुम इस पर्टिकुलर चीज़ को स्किप कर सकते हो। Then <clears throat> ये क्वेश्चन बहुत बेकार क्वेश्चन है, इसको सीधा हटा दो। ये अच्छा क्वेश्चन है डीलिमिटेशन कमीशन का काफ़ी टाइम से न्यूज़ में जे एंड के में, अभी छब्बीस में I think होने वाला अपना भी जो एम पीज़ की सीट्स का है तो वो देख लो। This particular question is very important और अभी तक आया नहीं है। I think एक बार आया इन्होंने, बारह या ग्यारह में पूछा है तो there is possibility कि वो लोग पूछ सकते हैं। ठीक है then governor और स्टेट ये तो वो है प्रीनियल क्वेश्चन है, कभी भी आ सकते हैं, तो इनका तो आप अटैम्प्ट करो at least then coming to बहुत ईजी क्वेश्चन है इक्वलिटी के डेफिनेशन अब ये लोग उसमें जा रहे हैं कि इक्वलिटी की डेफिनेशन हो गई सोशलिज्म की डेफिनेशन हो गई सोवरेनिटी की डेफिनेशन हो गई, अपना सेक्युलरिज्म का जो विजन का टेस्ट था उसमें पूछा था अभी लास्ट वाले टेस्ट में। तो ये लोग पूछ रहे हैं डॉक्ट्रिन ऑफ़ प्रोपोर्शनलिटी ये वाला पूछ लिया। तो ये अटैम्प्ट कर लो बट पॉसिबिलिटी कम है कि UPSC हार्डली एक आध क्वेश्चन उठाएगा, एक आध कोई कंसेप्ट पूछेगा, जैसे उन्होंने स्टेट का पूछा था, उससे ज़्यादा नहीं पूछेगा, ठीक है। मिलेट्स का इन्होंने क्वेश्चन बहुत घटिया दिया है बट UPSC अगर पूछेगा तो वो मिलेट को एज ए क्रॉप करके पूछेगा, और उसमें फिर either they will ask about की सोइल कौन सी रिक्वायरमेंट है, या इसका ये पूछ सकते हैं कि भाई जैसे इन्होंने ग्लूटेन फ्री वाला है हेल्थ बेनिफिट्स का कुछ पूछ सकते हैं इन्वायरमेंटल बेनिफिट का पूछ पूछ सकते हैं, उसके रिलेटेड, ठीक है, कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूटर फैक्टर है उसमें पूछ सकते हैं रादर देन this particular जो इन्होंने ये यहाँ से स्टार्ट किया ना हिस्टोरिकल एस्पेक्ट लिंक किया है, उसकी पॉसिबिलिटी कम है, ठीक है। रीजनरेटिव एग्रीकल्चर हर साल they are asking some unique questions like यहाँ पे इन्होंने रीजनरेटिव एग्रीकल्चर पूछा है, उससे पहले UPSC ने जैसे स्मॉल फार्म लार्ज फील्ड वाला क्वेश्चन जो इस बार आया था वो पूछा है, देन कंजर्वेशन एग्रीकल्चर UPSC ने पूछा है, देन फिर तुम्हारा ये है पर्माकल्चर वाला they have asked. तो जो एग्रीकल्चर में नए इनोवेशन हो रहे हैं ना उनको you need to know, मतलब they are asking these question on alternative years, like उन्होंने इस बार पूछा है तो there is possibility कि वो पच्चीस में कुछ ऐसा नया कंसेप्ट आ जाएगा एग्रीकल्चर में, तो वो पूछ सकते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है कि रीजनरेटिव एग्रीकल्चर क्या है, एक बार ही देख सकते हो तुम, ठीक है, ये हटा सकते हो, बहुत मतलब वो बिलो स्टैंडर्ड वाला क्वेश्चन है। Then this question is very good question, already UPSC ने दो तीन बार पूछा है, पीवाईक्यू से हो जाएगा but still for the practice you can do this question. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लेक्स का UPSC पूछ रही है, I think 2021 में उन्होंने पूछा है, बाईस में भी पूछा है इस बार वेटलैंड वाले क्वेश्चन, फिर उन्होंने तेरह चौदह में पूछे हैं। तो these are the good question, मतलब ये ये जितने भी ये भीमताल है, तसोकर वाला है, ये चीज़ें एक बार बेसिक देख लो, क्योंकि माइट भी न्यूज़ में होगी तभी उन्होंने पूछा है। And this is the most important question, vision ने, अरे सॉरी वाजीराम वालों ने इस बार पूछा है यूक्रेन के बॉर्डर्स, यहाँ पे उन्होंने अच्छा दिमाग लगाया, जो सबसे अच्छा दिमाग कोचिंग वाले लगा सकते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर अफगानिस्तान का आया था, उससे पहले 2013-14 में टर्की का आया था कि टर्की में टर्की की कौन सी बाउंड्रीज है, कुछ उन्होंने सीज का कुछ करके पूछा था। एंड 21 में उन्होंने पूछा अफगानिस्तान का। Then this time Ukraine was in the news, so there is possibility, मतलब there was possibility कि यूक्रेन को पूछ सकते हैं। ये क्वेश्चन उन्होंने बहुत बेस्ट क्वेश्चन बनाया था, मतलब सबसे अच्छा क्वेश्चन था कि वो लोग लिंक कर रहे थे कि अगर उन्होंने इस कंट्री का पूछ लिया है जो अभी न्यूज़ में कौन सी कंट्री, मान लो कि ये क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं कि जो डिस्प्यूटेड रीजन्स हैं उनकी वो पूछ रहे हैं, उनके बॉर्डर्स पूछ रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या पूछ सकते हैं कल को, राइट, कल को वो लोग इसराइल का पूछ सकते हैं या फिर पैलेस्टीनियन कंट्री का उसका पूछ सकते हैं, then Lebanon का पूछ सकते हैं, या फिर जो हॉट स्पॉट्स हैं ना जहाँ पे टेररिज्म चल रहा है या फिर वॉर चल रहा है, ठीक है, रशिया यूक्रेन का पूछ सकते हैं। This time they have asked these questions, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। और यहाँ पे उनका बेस्ट दिमाग लगा है कि ये मतलब वो एक आगे वाली चीज़ जाके उन्होंने देखी, ठीक है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस इस बार भी न्यूज़ में है, ठीक है, स्नो नहीं हो रही थी अपना जे एंड के में, तो इस बार क्यों नहीं हो रही थी, क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ने बहुत डिले किया था, अभी जस्ट आए। तो you should know these concept के क्या क्या हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। क्लाइमेट वाला बहुत बार पूछा है, क्लाइमेटिक रीजन्स, ठीक है, this is the good question you need to prepare, ठीक है। Then coming to this question, अपना ये वाला, एक सेकेंड, ठीक है, आ, ये वाला क्वेश्चन ठीक है, ऑलरेडी उन्होंने पी वाई क्यूज़ में दो तीन बार पूछा हुआ था, वहाँ से भी कर सकते हो, यहाँ पे भी प्रिपेयर हो सकता है तुम्हारा। Then winds का अभी तक वो लोग गए नहीं है लोकल विंड्स में, ठीक है, ज्योग्राफी में, तो you can skip this concept क्योंकि लोकल विंड्स में अभी तक गए नहीं है, और लोकल विंड्स में पॉसिबिलिटी कम है कि वो प्री में जाएंगे, there is possibility कि वो मेंस में जाएँ। अगर आपको करना है तो you can do, but otherwise you can leave, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, हमने अराउंड, अराउंड फोर पेपर्स को एनालिसिस किया है, जो फोर टेस्ट सीरीज है उनको, ठीक है। एक किया है सबसे पहले नेक्स्ट, then तुम्हारा विजन, then तुम्हारा फॉरम, ठीक है, then आ गया वाजीराम। अब क्या करना है कि देखो बाकी टेस्ट सीरीज़ का मैंने इतना ना तो किया है खुद से, और कुछ एक मैंने किया है तो उनका अच्छा भी नहीं है quality. These four are there जो मार्केट में अच्छे खासे हैं, उनके टेस्ट सीरीज़ फिर भी ठीक है। नेक्स्ट का हमने देखा पाँच छः क्वेश्चन थे पच्चीस तीस में से जो ठीक ठाक थे, ठीक है। विजन का अराउंड फिफ्टीन क्वेश्चन तक ठीक थे, फॉरम के भी फिफ्टीन ट्वेंटी तक क्वेश्चन ठीक थे, वाजीराम के क्वेश्चन अच्छे थे, मतलब I would say कि जो उन्होंने पेपर बनाया वो एक more of a P Y Q oriented बनाया है। सेकंड is कि उन्होंने थोड़ा सा रिलेवेंट पेपर बनाया है, ठीक है, और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी निकाले, जैसे यूक्रेन वाला क्वेश्चन निकाला उन्होंने, ठीक है। लास्ट ईयर विजन ने अफगानिस्तान का क्वेश्चन निकाला था इक्कीस वाले पेपर में, I have seen in their test series, ठीक है। तो now what you can do is कि एक ग्रेडेड अप्रोच फॉलो करनी है। ग्रेडेड का मतलब क्या, कि जो इनका बेसिस है ना जितनी भी टेस्ट सीरीज़ का वो पी वाई क्यू से आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आप पी वाई क्यूज़ करो 2008 से लेकर 2023 तक। जब आपके ये हो जाएं then you need to switch over to your test series. Test series में क्या दो टेस्ट सीरीज़ कर सकते हो। दो टेस्ट सीरीज़ जो मेरे अपने एक्सपीरियंस से सबसे बेस्ट रहेगी वो है तुम्हारी विजन की और वाजीराम की। अब why I am saying this, because ये बहुत टफ है, ये तुम्हें मार्क्स देगी अराउंड सेवेंटी एटी, अगर तुमने विजन के टेस्ट वो मंथली मैगजीन नहीं करी है, करी है तो सौ तक दे देगा, ठीक है। वाजीराम बिट ईजियर देता है पेपर, तो वहाँ से वन टेन सौ तक मार्क्स तुम निकाल लोगे, ठीक है। तो इन दोनों का कॉम्बो करो। कॉम्बो मतलब ये टफेस्ट नोट पे, ये थोड़ा सा मॉडरेट लेवल पे, तो तुम्हारा एक होलिस्टिक वो बनेगा कि तुम टफ वाले पेपर में भी सस्टेन करोगे और जो ईजी पेपर आता है उसमें भी सस्टेन कर पाओगे, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ समझ आई है कि जो टेस्ट सीरीज़ करनी है उसको एक ग्रेडेड अप्रोच में करना है, ठीक है। सबसे पहले पी वाई क्यूज़, उनका एनालिसिस, देन टेस्ट सीरीज़ पे आना, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ का फंडामेंटल बेस ही पी वाई क्यूज़ है, वो लोग वहीं से डिटो रिपीट कर रहे हैं। Then coming to this particular thing, ये जो अपनी रिवीजन वाली, इन दोनों को एक बेस बना के P Y Qs, test series में जो पी वाई क्यू से रिलेटेड तुमने नहीं सोचा और इन्होंने सोच लिया, जैसे यूक्रेन वाला क्वेश्चन था, ठीक है, विजन का लास्ट ईयर अफगानिस्तान वाला क्वेश्चन वाज देयर, ठीक है, वो यहाँ पे तुम रिवाइज करो एंड देन फिर तुम्हारी जो प्रिपरेशन होगी वो एक more of a holistic note पे जाएगी, ठीक है। तो होपफुली आपको ये चीज़ समझ आएगी कौन सी टेस्ट सीरीज़ फॉलो करनी है, किस में किस टाइप का कंटेंट है और क्या बेस बना के ये लोग पेपर बना रहे हैं, ठीक है। Thank you so much for the watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।